सास्तिकाल दोस्तों ओम शांति तो हड़े आपने प्रोग्राम नमी किड़न दे विच तो हड़ा सब्दा स्वागत है पिछले एपिसोड दे विच तो जाने के किड़ा इंप्रेशन और रिग्रेशन करके असे डिपरेशन दे विच आ जानने हाँ मतलब वातावर अंदी परवाह करके कुछ कड़ियान राददानौं बार बार जाध करके असी अपना समां बरवाद कर देन दे हाँ आज इसने वारे होश यानना पान दे लए, साधे एतनाल मोजूद ने बीके मोहिंदर पाल पाल पाईजे. साथ सिकाल पाईजे, ओम शांति. तो आड़ा बहुत-बहुत सवागत है. पिछले एपिसोड दे विच तुसी सानों दस्या, कि किद्धा असी अपना समा बरबाद कर रहे हैं. ता इस समय नूँ असी किद्धा मैनेज करिये, तुसी कुछ प्राक्टिकल अपने अन्बव साधे नाल शेयर करो, प्लीज. देखो, जिस तरह मैं पहले एपिसोड दे विच भी दस्या है, आतम विश्वास्ती कमी ही करके, असी अपना समय बरबाद कर दे जा रहे हैं. इदे विच मैं नाल नले जरूर कमागा, चंगियां चीजां ते पैशन करके भी असी अपना समय बरबाद कर दे हैं. तुसी कहोगे कि पैशन ता बहुत अच्छी चीजां भी हुंदा है, अगर सानु पैशन नहीं है ता इस किसे भी काम नू असी सिरे नहीं चुगा सकते हैं, कोई भी प्रोजेक्ट असी अंडर्टेक कर दे हैं, अगर साड़ा होदे विच इंट्रेस्ट नहीं हैं, अपना पैशन रखना है पर किस हद तक रखना है, देखो इस दुनिया दे विच इस यूनिवर्स दे विच हर चीज परवर्तनशील है, और हर चीज हमेशा उस रूप सब रूप देचे काईम नहीं रहन दी, जिस तरह सी कोई पैशन, असी प्रोजेक्ट अंडर्टेक कर दे हैं, असी बहुत लगननाल, मेनतनाल, इंट्रेस्टनाल, अपना पन समझ के असी बिलकुल निश्काम हो के उससी प्रोजेक्ट नू सिरे चड़ान दे हैं, यह थितिक ठीक है, सानु बाद देविच बिलकुल नियारा हो जाना चाहिए है, नियारा ते प्यारा रहना, यही मैं सम कि अद्रफलता देवल लेके जान दी है, साड़ा जिथे वेलोंस बिलकुल भादाए हैं, उत्छे साड़ा इसेजन्स, उत्हे संकल्प भी साड़ा कम जान देने, साड़ा जड़ा चुका है, जिन्हों सी लगाव कमां गे, जिन्हों सी पैशन भी ली प्रवाँए, इस सें जादी ने कदी उस चीज सानु छड़नी पाएगी, सानु पूलनी पाएगी, उस वेले सानु कष्ट नहीं होना चाहिएगा. तो आड़े कैंदा मतलब कि ऐसी कम करिये लेकिन जादा उस दे नाल इमोशनली अटेच ना हो जाएगे, क्योंकि अगर अगर इसी एमोशनली अटेच हो जाएगे, तब बादे वीच उस दा प्रवावजूल साड़े मानते पावेगा. यह एमोशनल एक जादा आतम भिश्वासत पहले हैं यह पहले फिसूड तो जोर दे रहो है. आतम भिश्वास ऐसी चीज है, अगर क्रादå आतम भिश्वासते विच कुछ कम्ही आजंदी में कुछ कमजोर ही आजंदी है, फिर आसे ऐंदर कोई ने कुई कवी आजंदी है, सानु दुखी पल जीने पेंदेने यहां असी कमांगे सानु समस्यां देवेच असी केर जानने हां मैं तुआ नो एक छोटी कहानी होर दस्ता हां कि देखो जिस तरह एक व्यक्ति दो कड़यानू नाल लेके अपने मोड़यां ते पानी पर के किसे मंदर या गुर्दवारदी सेवा करन लेके जानदा है वो देवेच एक कड़ा जड़ा है वो देवेच त्रेड आन दी है जिस तरह सी आज दुनिया देख देख देए हैं कोई भी व्यक्ति एक को जया है नहीं है कोई बहुत सुन्दर है कोई काट सुन्दर है कोई भळवेड़े है उड़वेड़े पानी लेटेंक आए और छोडा रषे जसा जांदा करें लेह बहुत जांदा, आपने आप देवेच बहुत हीन पावना पैदा हो जन्दी है। इदा मतलब ही है कि ओह अपनी दिरिष्टिनल जो सोच रहा है वो बिल्कुल ठीक सोच रहा है। ठीक देवाद फूड़ी जड़ी अवास है तुसी ये कहिए सकते हो की उती वेचे जो मिल देने के जो लिए पूजारीजी जो जो कहनें कि अपना दुख जड़ा है ओवर्नन कर दा है कि मतल नहीं सेवा कर रहा हैं। यह कड़ा है मेरे नालों पूरा पार के आनदा है तो बहुत सेवा करदा है मेरे उपर भी कोई कृप द्रिष्टी रखो इस तरह आपना जड़ा दुख दर्द पुजारी जी नाल जा विदवान जी नाल सांजा करदा है उस तो बाद विदवान ने उननों जो एक्स्प्लेनेशन दिती है उस तो साननों बहुत प्रेरना मिल दी है उस जड़ा पानी जड़ा रिस्दा है रस्दे देवेच उस जगाते उफुल उगदे जान देने उप जारी केंदा है कि मैं यही फुल जड़े है लेके मैं परमातमा दी चरना देवेच मंदर देवेच शशोबित करदा है अब इशवर दी चरना देवेच मैं उननों पेंट करदा है पर ए फूल तदी आए अगर तुसी ना रिस दे ना थवड़ा पानी हो थे बेंदा ए फूल कदी नी आ सकते सी इस करके थवड़ी जड़ी कांट्रिबुशन है वो हो सकता है कि वो दूसरे कड़े नालों भी ज़ादा होबे पर उन्हों अपने ते सेल्फ कॉन्फिडेंस नह कि कुधरत जड़ी है वो सारे वास्त ईक लर्ज दृश्टी ना貌 किर्पा नाल देखते है उना वास्त पूरी कुर्पा उना दे ुपर रहन्त है हर एक पराणी नाल इसरफ जड़ी नाटक असी पपेनता दा नाटक है जड़ा उसी खेड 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 दे हैं कि ते सानु चंगा लगदा है किसे मंदा लगदा है हर एक दे अंदर कुछ न कुछ गुन हन लेकिन उसनु जुरुरत है अपने अंतर गुनानों जानन दे लेकिन आपने अंदर गुनान गतल जानने हैं असी उस गुना नो जान दे नहीं हैं, पैचान दे नहीं हैं, उन्हों अन्वब नहीं कर दे हैं, जेनों मैं एक शब्द आत्म विश्वास दी गल करदा हैं, अपने आपनों असी आत्मा समझ के, सेल्फ नो रिलाइस करके, साधी दिरिष्टी बृति जड़ी है, वो आत्मिक हो जानी चाहिए है, अपनी आत्मिक दिरिष्टी नाल एक दूसे नाल विभार दे वे चानने हैं, ते साधी जड़ी सारी समस्यां जड़ी वर्नन कीती हैं, असी अनुकदी भी डिप्रेशन नहीं हो सकता, असी कदी भी किसे नाल, किसे दी गल्ला तों, किसे दी अचाईया तों, किसे दी बुराइया तों, असी पर वावित नहीं हो सकते, साधी जड़ी जिन्दगी अन्मोल है, जिस तरह असी पहले एपिसोड दे वेची में थुन्दस है, जित्तों असी शुरुआत कीती सी, वो साधी अन्मोल कड़ियां जड़ियां है, वो असानु अन्मोल ही होन गियां और असी अपने जीवन नू अच्छी तरह जी सकते हैं, और किद्धा असी सम्मेदी बच्चित कर सकते हैं, मैं समझ दा है कि जदों असी आत्मिक दिरिश्टी विर्तित वेच रहने हैं, एक दूसे नल आत्मा समझ के असी भिवार देवेच आने हैं, सानु हर ए कि साड़े अंदर कोई भी कडवी गल हो सकती है, यह एक सेल्फ रिस्पेक्ट भी है और दूसेंदी रिस्पेक्ट भी है, यह सिन्व असी डिविनिटी कमांगे, दिव्यता कमांगे, साड़े अंदर जड़ी परमात्माने कोट-कोट के परी होई है, सिर्फ असी अन जान हा आसा प्ले होहां, आपने आपनू जदो आसी आपने आपनू आत्मिक समरती वे चितिका के, एक दूसरे दें अंदर परमातम दा नूर देखांगे, रोशनी देखांगे, इस ही दिरिष्टन आला से वेवार देवे चाहांगे, शानु अपने अंदर भी रिस्पेक्ट फिल हो जिन्दगी है साड़ी अनमोल जिन्दगी है, आसी उस्ता आनन्त उठा सकांगे. तो आड़ा बहुत बहुत आनवाद पाईजे, आज तुसी आपने बहुत वड़े विचार साड़े नाल सांजे किते, कि किद्धा आसी आपने समय नू चंगी तरह बैतीत कर सकते हैं. तो आपने लई नहीं पेतीत करना, जदके दूसरे आंदे लई भी एह निकाली है. सिर्फ आपने लई कल्यान ना सोचिये, सारे संसार्दा सोचिये, और माननों जित के किद्धा आसी पूरे संसार्नों जित सागदे हैं. अगली कडी फेर तो मिलांगे एसे अपिसोड दे वीच ताथ ताकते लई ओम शान्ति सास्तियाकाल.